लोग अपने फोन से फोटो और वीडियो डिलिट कर देते हैं जैसे कि यह फोटो है तो आप यहां से डिलिट कर देते हैं और आपको लगता है कि यह फोटो पूरी तरह से डिलिट हो गया है तो इस तरह से लोग डिलिट कर देते हैं और उन्हें लगता है कि आप सब कुछ ठ यह मैं बहुत पहले लिया हुआ था यह कुछ 10,000 या 12,000 का था सौट्वेर तो इसमें डेटा रिकवरी है यह रिकवर डिलिटेट कॉंपलेक्ट मेसेज पोटो एंड मोर फ्राम एंडरा डिवाइस एंड माइक्रो एजडी का तो आपके फोन से कोई भी फोटो या वीडियो हो गया है या मेम्परी कार्ट से डिलिट हो गया है तो वो यहां से आप उसे रिकवर कर सकते हैं आपके फोन से जितने भी डिलिट हुए फोटो वीडियो हैं सब कुस आपको फिर से वापस मिल जाता है तो इन्हीं साफ्टेयर की वज़ा से कभी भी कोई भी आपके फोन से डिलीट हुए साफ्टेयर को आसानी से रिकोवर कर सकता है तो लोग अपने पर्सनल फोटो और वीडियो को डिलीट कर देते हैं उन्हें लगता है कि यह पूरी तरह से डिलीट हो गया है लेकिन आपको नहीं पता कि फोटो या वीडियो या कुछ भी जो आपको से डिलीट कर हैं जो फोटो या वीडियो आप डिलीट करते हैं तो वह वापस कैसे रिकोवर हो जाता है यह आपको जानना जरूरी है आप यहां पर फोन में देख सकते हैं जब आप अपने मेमरी कार्ड या इंटरनल में मेमरी कार्ड में जाएंगे तो हर एक फोन में आप देखेंगे यहाँ पर देखे यह Android करके लिखा हुआ है जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर देखे डेटा है मेडिया है और यह OBB कर गया है तो यह जो डेटा है इसमें आपके फोन के अंदर जितने भी एप्रिकेशन है जितने भी फोटो वीडियो आप रखते हैं जो कुछ भ देटा यहाँ पर मौझूद रहता है जिसकी वज़ास से उसे वापस रिकवर कर लिया जाता है तो अगर आप चाहते हैं परमाने डिलीट करना चाहते हैं तो अपने फोटो और वीडियो को परमाने डिलीट करने के लिए आपके पास सिर्फ एक यह आप्सन होता है और वो ह आपको अपने फोन को पूरी तरह से फार्मेट करना होगा तो फोन को आप जब फार्मेट कर देंगे फोन को फार्मेट करने के लिए आप यहाँ पर जनरल मैनेजमेंट पर क्लिक करेंगे यहाँ पर देखके रिशेट का आप्सन आता है आप रिशेट पर जब क्लिक रिटीट सेटिंग रिशेट नेटवर्ट सेटिंग एक्सेसबिलिटी सेटिंग, और यह है पक्टरिडेट ing और यह ऐ प्केक्टरि डेटा रिखेट तो आपको ये फैक्कटरा डेटा लेसिट जब करेंगे तो आपके खौन में से सभी डेटा, सभी आकाउंट, सब कुछ डिलीट हो जाएगा, फिर आपके खौन से कोई भी फोटो या वीडियो रिकवर नहीं किया जा सकता, तो ऐसे यूसफुल जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजेगा, वीडियो देखने के लिए आप सब का बहुत बहुत थान्यवाद,